ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। प्रोग्राम की शुरुआत में हमने एक सवाल पूछा था कि देश की जनता क्या सोचती है, क्या देश में 2G घोटाला हुआ था? इस सवाल का जवाब देश की जनता क्या कुछ दे रही है? Facebook पर, Twitter पर, हमारी वेबसाइट पर जो रिएक्शन आए हैं वो हम यहां पर दिखा रहे हैं। उनासी फीसदी जनता कह रही है कि हुआ था, इक्कीस फीसदी जनता कह रही है कि नहीं हुआ था। लक्ष्मीकांत जी, ये तो बीजेपी भी कह रही है कि ये घोटाला हुआ था। सर तो बता दो जनता को कब तक इसको सिद्ध कर पाएंगे आप लोग?
देखिए सर,
अगली सरकार भी चाहिए इसके लिए?
नहीं नहीं, जरूरत नहीं है। सरकार ने, सरकार ने निर्णय आने के बाद, क्योंकि 1500 कुछ पन्नों का ये निर्णय है, इसलिए सरकार के जो एक्सपर्ट लोग हैं इसका अध्ययन करेंगे और इसकी ऊपर की कोर्ट में इसको चैलेंज करेंगे। ये सरकार का बयान पहले ही आ चुका है।
जी।
हम इस, हम इस निर्णय के, अ, से संतुष्ट नहीं है, ये सरकार से जुड़े हुए लोगों का पहले बयान आ चुका है, हम इसको नहीं।
जी।
लेकिन क्या है साहब कि देखिए, इस, इसको घुमा फिरा के कुछ लोगों के द्वारा ये भूमिका बनाने की कोशिश की जा रही है कि इस ये जो सब निर्णय है उसके लिए वर्तमान सरकार दोषी है। वो उसका, उसका जिक्र नहीं कर रहे हैं कि जब ये करप्शन हो रहा था या जो कुछ भी अनियमितता हो रही थी, तब तब का वित्त मंत्री, तब का प्रधानमंत्री, तब के यूपीए के अध्यक्ष और आज के यूपीए के अध्यक्ष
देखिए आप
सर उनकी पूरी
तब क्या कर रहे थे,
सरासर गलत बोल रहे हैं
सरकार
क्या कर रहे थे,
लक्ष्मीकांत जी, बिल्कुल
चली गई,
क्या कर
वो जेल में
सरासर
रहे थे?
गए,
गलत।
सरकार
उनकी पूरी
नहीं नहीं,
जेल में चले गए,
सरकार चली गई।
सरासर गलत।
जेल में गए ना, और क्या
ए Raja पंद्रह महीने जेल रह
आप
जाएंगे सर,
के आया
पास हो गए तो चला चली गई तो क्या उनको दोषी,
आप प्रश्न चिन्ह उठा रहे हो। नहीं, आप प्रश्न चिन्ह
जेल में
दोष नहीं हुआ
उठा
तो
क्या?
रहे हो,
गए ना
दोष सिद्ध कीजिए ना सर, ये
क्रिमिनल, अरे तो सर,
आप दोषी सिद्ध करते ना। नहीं,
जिम्मेदारी भी उनकी है,
सर जी, जो ये
आप दोषी सिद्ध करते प्रश्न चिन्ह उठा रहे हो, गलत है।
ये जिम्मेदारी भी
फैसला आया है,
आप न्यायपालिका के
उनकी है।
जो ये फैसला आया है वो फैसला ऑलरेडी चार्जशीट दाखिल करने के आधार पर आया हुआ फैसला है।
ऊपर प्रश्न चिन्ह उठा रहे हो, आप आज न्यायपालिका के निर्णय पर प्रश्न चिन्ह उठा रहे हो।
जी
नहीं
उसमें ना हमारी तरफ से कोई एविडेंस पेश किया गया, क्योंकि हम उस
तो क्यों नहीं किया?
ठीक
समय सरकार में नहीं थे,
नहीं, क्यों नहीं किया?
है, ठीक है, ठीक है, मेरे पास वक्त की कमी
उस समय सरकार में नहीं थे।
अरे अब थे ना तीन साल से
है। ए के जैन
और ये
सरकार में,
साहब, ए के जैन साहब,
क्या करेंगे, इनके तो राष्ट्रीय
तीन साल से जज कह रहा है।
ए के जैन साहब, जसवंत जी रुकिए प्लीज, मुझे प्रोग्राम क्लोज करना है।
अध्यक्ष की जमानत पर छूटे हुए अपराधी है। दूसरे मामले में।
ए के जैन साहब, सर आगे इसको चैलेंज होना चाहिए?
देखो, निश्चित रूप से, क्योंकि जो निर्णय है, मैंने जो मेरा अपना न्याय क्षेत्र का अनुभव है उस पर कई जगह प्रोसिक्यूशन की विटनेस एविडेंस को इस तरह से एग्जामिन किया है कि जैसे उसमें से कमियां निकालनी हो।
जी। जी।
दो जगह तो बिल्कुल साफ लग रहा है कि जब दो, दो ग्यारह को रात को बैठकर वो जवाब दे रहे हैं, उस बात को कैसे जस्टिफाई करेंगे, और एक जगह जब वो लिख रहे हैं कि PM should be kept at the arm distance, उसको उन्होंने पीएमओ को कैसे मान लिया, ये मेरी समझ में कम से कम ये नहीं है। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात जो तीसरी चीज उसमें की है कि जो फॉरेन कंपनीज थी कि जिसमें सिर्फ 49% का शेयर परमिसिबल था, जो जिस कंपनी को टेंडर मिलना था उसमें, उसको बाद में बढ़ा के 74% कर दिया गया, अर्थात बेच के फायदा से बेच के कमाने की छूट दे दी गई।
ठीक है, 74 कर जी। और सर लॉकिंग पीरियड भी नहीं था।
तो लॉक इन पीरियड भी नहीं रखा। इन सबसे लगता है कि घोटाला है और जनता भी यही मान रही कि घोटाला हुआ है, पर प्रोसिक्यूशन में, चालान में, गवाहों में जो कमी रही है उसका फायदा मुलजिम उठा गए।
ठीक है सर, हाँ या ना में बताइए, इससे सीबीआई की जो साख है उस पर बट्टा लगा?
निश्चित रूप से सीबीआई जो प्राइम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी मानी जाती है उसके बारे में इस केस के बाद ये आया कि जब इतने बड़े केस को वो साबित नहीं कर पाई सीबीआई, तो इसका मतलब सीबीआई सही तरीके से केस को कोर्ट में, दुनिया का आज राज्य हिंदुस्तान का हर बच्चा बच्चा मान रहा है कि ये केस में घोटाला हुआ है, पर सीबीआई फिर भी एविडेंस को जानबूझ के नहीं दे पाई, तो कहीं ना कहीं सीबीआई की प्रश्न चिन्ह लग रहा है इसमें।
जी जी ठीक है। जसवंत जी, जसवंत जी, बच्चा बच्चा ये जान रहा है कि ये घोटाला हुआ है, मान रहा है। सीबीआई भी ये मानती है कि तीस हजार नौ सौ चौरासी करोड़ रुपए का अनियमितताएं इसमें हुई थी।
देखिए,
CAG की रिपोर्ट में एक लाख बहत्तर हजार करोड़ थी।
तत्कालीन विपक्ष की मांग की थी इसकी जांच सीबीआई से कराओ, और तत्कालीन सरकार ने आगे बढ़ के सीबीआई से जांच कराई,
जी
सुप्रीम कोर्ट ने दिया ऑर्डर है यार, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, कहां झूठ बोल रहे हैं यहाँ पे खड़े होके?
सीबीआई ने जांच कराई। तत्कालीन विपक्ष की मांग थी, महीनों सदन नहीं चलने दिया गया, महीनों सदन नहीं चलने दिया गया, महीनों सदन नहीं चलने दिया गया।
सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था श्रीमान, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था सीबीआई की जांच का।
अरे सुप्रीम कोर्ट की बात थी तो आप, आप करते ना, तीन साल से सरकार में थे ना।
आप क्या, आप क्या सरकार को दे रहे हो?
अमित शाह के बेटे का आप देखिए ना, अस्सी, अस्सी लाख के अस्सी करोड़ करता है, जांच कराइए ना।
आपको तथ्य नहीं पता। अरे आप इस पे आ जाइए। मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा आपके लिए कि राहुल गांधी, राहुल गांधी जमानत में छूटे अपराधी, मैंने कहा क्या?
प्रधानमंत्री सदन में बोले, प्रधानमंत्री आज दिन में फैसला आया था, बयान दे प्रधानमंत्री, नहीं देश के अंदर बयान दे, माफी मांगनी चाहिए सार्वजनिक प्रधानमंत्री को, देश से, देश से सार्वजनिक माफी मांगनी चाहिए, देश से सार्वजनिक माफी मांगनी चाहिए प्रधानमंत्री को कि हाँ मैंने झूठ कहा है, देश से
आप इस पर बात करिए ना। सोनिया गांधी, राहुल गांधी जमानत में छूटे हुए अपराधी है। आप पांच हजार करोड़ के करप्शन पे कोर्ट में जमानत में छूटे हुए अपराधी है, पता आपको?
जसवंत जी,
सार्वजनिक माफी मांगनी चाहिए
आप
जसवंत जी, जसवंत जी रुकिए
उसको।
उसकी बात करें,
जरा।
वो झूठी बातें कर रहे
आप इस पे आइए ना,
लक्ष्मीकांत जी मुझे प्रोग्राम,
हैं,
इस पर आइए ना आप।
प्रोग्राम क्लोज करना है सर।
आपको सार्वजनिक माफी मांगनी चाहिए देश से, गुमराह करने के लिए देश को आपने गुमराह करा है, सिर्फ वोटों के लिए आपने मुद्दा उड़ जाए।
जसवंत जी, जसवंत जी, इस पूरे वर्डिक्ट में सर जैन साहब को आप सुन रहे होंगे, जसवंत जी शुरू किए जरा। जैन साहब को आप सुन रहे होंगे, बार बार सुन रहे होंगे सर, वो निष्पक्ष होकर बात कर रहे हैं।
सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट से भी मंगवा लीजिए।
वर्डिक्ट के बारे में भी वो बता रहे हैं कि उस वर्डिक्ट के अंदर बाकायदा यह भी लिखा गया कि घोटाले को सिद्ध नहीं किया गया सबूतों के अभाव की वजह से। वर्डिक्ट में यह नहीं कहा गया कि घोटाला हुआ नहीं। तो सर ये तो जश्न मनाइए नहीं कि घोटाला हुआ नहीं।
देखिए मैं
अब ये बीजेपी सरकार पर निर्भर करता है कि वो इसको सिद्ध कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, क्योंकि नहीं करेगी तो वाकई में जनता के बीच में गंभीर संदेश जाएगा कि सरकार जो आरोप लगाती है, बीजेपी के नेता जो आरोप लगाते हैं वो निराधार होते हैं। श्याम जी गलत कह रहा हूं, ये संदेश नहीं जाएगा?
बिल्कुल, क्योंकि अब ये अपने दायित्व को समय रहते निभाना नहीं। अब विदेशी कंपनी को दिया है ना, बाद में आप जो कह रहे हो कि अरब की कंपनी को दिया है अल इस्लाम को, उसके बाद नॉर्वे की कंपनी को दिया है, उससे साफ स्पष्ट होता है कि महंगा बिक सकता था। 2001 में ईमानदारी से इसकी नीति सही तरीके से अपनाई गई होती तो बाद में इसको, इसके दिक्कत नहीं आती है।
जी श्याम जी मुझे प्रोग्राम क्लोज करना है सर। पहला सवाल हाँ या ना में बताइएगा, घोटाला हुआ आपके हिसाब से या नहीं हुआ?
घोटाला हुआ है, इसमें दो राय नहीं, उसको साबित नहीं कर पाए।
ठीक है सर। दूसरा ये, क्या सीबीआई की साख पर सवाल खड़े हुए इस वर्डिक्ट के बाद?
सीबीआई की साख पर तो हमेशा ही सवाल खड़े होते हैं।
ठीक है सर। तीसरा, क्या अगर बीजेपी इसको तुरंत चैलेंज नहीं करती तो बीजेपी पर भी सवाल खड़े होंगे कि वो आरोपों को लगाती तो है लेकिन गंभीरता से प्रूव नहीं कर पाती?
इसको देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट में निश्चित रूप से सरकार को चैलेंज करना चाहिए, जो कमियां हैं उसको उजागर करते हुए सारी बातें करनी चाहिए, तो निश्चित रूप से अपराधी को सजा मिलनी चाहिए, देश के लिए एक अच्छी नीति वो होगा पहल।
जी ठीक है श्याम जी, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। लक्ष्मीकांत जी आपका भी, जैन साहब आपका भी और जसवंत जी आपका भी शुक्रिया। अपने दर्शकों को चलते चलते मैं एक बार फिर से बता दूं कि इस वर्डिक्ट में कहीं भी यह नहीं लिखा कि यह घोटाला नहीं हुआ।
इसमें लिखा है कि घोटाले को साबित नहीं किया गया और यह ज़िम्मेदारी सीबीआई की थी जो पूरी करती नज़र नहीं आई, जबकि उसने खुद माना था कि तीस हज़ार नौ सौ चौरासी करोड़ की अनियमितताएँ हैं, लेकिन एक पैसे की अनियमितता वो कोर्ट के अंदर साबित नहीं कर पाई।